विनिमय विपत्र और प्रतिज्ञा पत्र में क्या अंतर होता है? तो विनिमय विपत्र के बारे में हमने आपको पिछली वीडियो में भी बताया है और प्रतिज्ञा पत्र के भी बारे में हमने बताया है। तो आज उन्हीं दोनों के बीच में क्या अंतर पाए जाते हैं उसके बारे में हम बात करते हैं। पहला तो होता है पक्षकार। विनिमय विपत्र में 3 पक्ष होते हैं और जबकि प्रतिज्ञा पत्र में सिर्फ 2 पक्ष पाए जाते हैं। ये कैसे होता है? प्रतिज्ञा पत्र में एक तो होता है कि जिसने लोन दिया, मतलब कि पहला होता है मेकर, दूसरा होता है पेई, यानी कि लेखक या प्रतिज्ञा करने वाला जिसने लोन लिया, दूसरा होता है प्राप्तकर्ता पेई जिसने लोन दिया। सिर्फ प्रतिज्ञा पत्र के अंतर्गत 2 होते हैं, लेकिन विनिमय पत्र के अंतर्गत कम से कम 2 भी हो सकते हैं और 3 भी हो सकते हैं। उन 3 में आपका पहला होता है ड्रॉअर लेखक, दूसरा होता है ड्रॉई या स्वीकर्ता, ठीक, और तीसरा होता है पेई या प्राप्तकर्ता। कई बार लेखक ही जो है प्राप्तकर्ता भी होते हैं। और बात करते हैं अब अगले अंतर के बारे में जो कि सबसे अहम है, स्वीकृति। इसकी स्वीकृति आवश्यक होती है क्योंकि इसमें लिखने वाला यानी कि जो ऋण देता है वो लिखता है कि मैं या इस तरीके से लिखा जाता है कि मांग पर, पहले तो ऊपर डेट टाइम लिखा जाता है, उसके बाद लिखा है मांग पर या मुझे मेरे आदेशानुसार केवल 1000 रुपये का भुगतान कीजिए। तो इसकी स्वीकृति जो ऋण लिया रहता है वो इंसान करता है। और प्रतिज्ञा पत्र की जहां हम बात करते हैं इसकी स्वीकृति की आवश्यकता नहीं होती। जैसे कि नाम से ही पता चल रहा है प्रतिज्ञा, प्रतिज्ञा पत्र, इसमें ऋण जो लेता है वो खुद इस पत्र को लिखता है। इसके बारे में वो लिख के यह प्रतिज्ञा करता है कि अंकित तिथि के 3 माह लेता है, उतने माह के पश्चात वह ऋण जो है दे देगा। अगला बात करते हैं हम लेखक। इसमें ऋणदाता लेखक में होता है, इसमें ऋणदाता लिखता है, ठीक है। विनिमय पत्र को जो है जो ऋण देता है वो लिखता है, लेकिन हमने बताया ना प्रतिज्ञा पत्र में ऋण लेने वाला स्वयं लिखता है। अगला बात करते हैं भुगतान प्राप्तकर्ता। इसमें लेखक भुगतान पाने वाला बन सकता है, जो लेखक होता है वो भुगतान पाने वाला बन सकता है कई हद तक, लेकिन प्रतिज्ञा पत्र में इसमें लेखक भुगतान पाने वाला नहीं बनता है क्योंकि जो ऋण लिया रहता है वही लिखता है, तो कैसे वो हो जाएगा। अगला बात करते हैं हम आदेश प्रतिज्ञा। इसमें धन चुकाने का आदेश दिया जाता है। विनिमय पत्र में यह आदेश दिया जाता है कि आपको इतने माह के पश्चात इतने रुपए की धनराशि मुझे या मेरे आदेशानुसार व्यक्ति को देना होगा। लेकिन वहीं बात करते हैं हम प्रतिज्ञा पत्र में, तो प्रतिज्ञा पत्र में इसमें ऋणी ऋण चुकाने की स्वयं प्रतिज्ञा करता है कि मैं प्रतिज्ञा करता हूँ कि मैं इतने माह पश्चात आपके आदेशानुसार व्यक्ति को इतनी धनराशि दे दूंगा। अगला हम बात करते हैं प्रतियां। विदेशी बिल की 3 प्रतियां इसमें लिखी जाती हैं और प्रतिज्ञा पत्र में इसकी एक प्रति लिखी जाती है। अवलोकन एवं प्रमाणन की बात करते हैं। इसके अस्वीकार होने पर अवलोकन एवं प्रमाणन की आवश्यकता होती है।
और ठीक उसके अपोजिट इसके अस्वीकार होने पर प्रमाणन की आवश्यकता नहीं होती है। और अंतिम और सबसे अहम सूचना, इसे स्वीकार होने पर संबंधित पक्षों को सूचना देना अनिवार्य होता है। मतलब अगर स्वीकार हो गया तो उससे संबंधित जितने भी लोग उसमें इन्वॉल्व हैं उन सबको जो है बताना ज़रूरी होता है, लेकिन इसके अस्वीकार होने पर किसी को सूचना देने की आवश्यकता नहीं होती है। तो ये हमने आज बात किया कि इसमें कौन कौन से अंतर होते हैं। विनिमय विपत्र और प्रतिज्ञा पत्र के अंतर्गत आपको हमने मुख्यतः 8 अंतर बताए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और चैनल को अभी तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगली वीडियो हम जल्दी लेके आने वाले हैं। इसके पहले जो हमने विनिमय विपत्र और प्रतिज्ञा पत्र की वीडियो बनाई है वो पहले आप जाके देख सकते हैं कि विनिमय पत्र क्या होता है और प्रतिज्ञा पत्र क्या होता है। तो चलते हैं, नमस्कार।